हरे कृष्णा। सभी उपस्थित भक्तजनों के चरणों में सादर दंड प्रणाम। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चादेश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत। श्रीमद् भगवद गीता यथारूप अध्याय संख्या एक, कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में सैन्य निरीक्षण, श्लोक संख्या दस तक हमारी चर्चा हो चुकी है और किस प्रकार दुर्योधन अपने पक्ष के वीरों का वर्णन करने के बाद, दोनों पक्ष के योद्धाओं की तुलना करने के बाद कहता है, हमारा बल अपर्याप्त, अपर्याप्त यानी अपरिमेय है, इसकी कोई तुलना नहीं की जा सकती है। हमारी रक्षा स्वयं Bhishma Pitamah जी कर रहे हैं, वे हमारे सेनापति हैं। दूसरी तरफ पांडव लोग ठीक है, वे भी शक्तिशाली हैं, लेकिन हमारी तुलना में नहीं, हमारी तुलना में वो नगण्य है। भीम उनकी रक्षा कर रहा है और इस प्रकार हम विजयी होंगे इस युद्ध में। तो ये उसने कहा। अब दोबारा उसने क्योंकि Bhishma Pitamah की मान बढ़ाई की तो बाकी योद्धा अपने आप को कम ना सोच ले, इसलिए कहता है, तुरंत स्थिति संभालते हुए कहता है श्लोक संख्या ग्यारह में, अयनेषु च सर्वेषु यथा भागम अवस्थिता भीष्म एव अभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव ही। तो तुरंत बाकियों को बुरा ना लग जाए कि उनकी तुलना, उन्हें तुलनात्मक रूप से कम किया जा रहा है, Bhishma Pitamah को अधिक महत्व दिया जा रहा है, तो तुरंत कहता है अतएव सैन्य व्यूह में अपने अपने मोर्चे पर खड़े होकर, अयनेषु च सर्वेषु, आप सभी लोग, Bhishma Pitamah तो चलिए है ही हैं प्रकांड वीर, लेकिन आप सभी भी क्या करें, अपने अपने मोर्चों पे खड़े रहें और आप सभी भीष्म एव अभिरक्षन्तु, Bhishma Pitamah की रक्षा करें। Bhishma Pitamah है तो बहुत शक्तिशाली, लेकिन अब बहुत बुजुर्ग हो गए हैं, बहुत वृद्ध हो गए हैं, क्योंकि उनकी आयु बहुत अधिक बढ़ चुकी है। तो इसीलिए कहीं वो ऐसा ना हो जाए कि वो एक तरफ जो है युद्ध करने में पूरी तरह से आश्वस्त हो जाए और दूसरी तरफ से शत्रु लोग उनका जो है फ़ायदा उठाकर उनके ऊपर आक्रमण कर लें। तो इसीलिए बहुत आवश्यक है कि आप सब उनका अपने अपने मोर्चे पे खड़े रहकर आप सभी भीष्म पितामह को पूरी पूरी सहायता करें। भीष्म एवं अभिरक्षंतु। तो ये वो कह रहा है दुर्योधन। तात्पर्य, भीष्म पितामह के शौर्य की प्रशंसा करने के बाद दुर्योधन ने सोचा कि कहीं अन्य योद्धा ये ना समझ लें कि उन्हें कम महत्व दिया जा रहा है। कूटनीति। अतः दुर्योधन ने अपने सहज कूटनीतिक ढंग से स्थिति संभालने के उद्देश्य से उपयुक्त शब्द कहे। उसने बलपूर्वक कहा कि भीष्मदेव निस्संदेह महानतम योद्धा हैं, किंतु अब वे वृद्ध हो चुके हैं। अतः प्रत्येक सैनिक को चाहिए कि चारों ओर से उनकी सुरक्षा का विशेष ध्यान रखें। हो सकता है वे किसी एक दिशा में युद्ध करने में लग जाए और शत्रु उनकी इस व्यस्तता का लाभ उठा ले, शत्रु दूसरे पक्ष से उनके ऊपर आक्रमण कर दे। अतः यह आवश्यक है कि अन्य योद्धा मोर्चे पर अपनी अपनी स्थिति पर अडिग रहे और शत्रु को व्यूह न तोड़ना दें। तो ये व्यूह रचना बड़ी जटिल और बड़ी अद्भुत है। हम जब महाभारत पढ़ते हैं, मूल महाभारत, उसमें वर्णन आता है कि प्रत्येक 18 दिन सेनापति जो थे कौरवों के और पांडवों के, पांडवों के तो एक ही सेनापति रहे धृष्टद्युम्न अठारह दिन, लेकिन कौरवों के सेनापति बदलते रहे, पहले भीष्म पितामह, फिर द्रोणाचार्य, कर्ण, शल्य इत्यादि। तो लेकिन जो भी थे ये सेनापति एक पक्ष के या दूसरे पक्ष के, वे प्रतिदिन अपनी सेना को व्यूह रचना में लगाते थे। जैसे गरुड़ व्यूह, चक्र व्यूह, मत्स्य व्यूह, है ना, इस तरह से अलग अलग तरह के व्यूह होते थे। ये एक व्यूह क्या हुआ, ये सेना को खड़ा करने का, अरेंज करने का, किस तरह सेना आगे बढ़ेगी, युद्ध करेगी, वो एक तरीका, वो एक साइंस, वो एक विज्ञान था जो धनुर्वेद, जो हमारे वेदों का एक अभिन्न अंग है, उसमें आता है व्यूह रचना के बारे में। तो पहले के जो ये लोग थे, जो सेनापति थे द्रोणाचार्य जी जैसे, ये अत्यंत दक्ष होते थे और लाखों लाखों सेना को ये नियंत्रण कर, अपने नियंत्रण में रख सकते थे। लाखों लाखों सैनिक होते थे, कोई घुड़सवार है, कोई हाथी के ऊपर चला है, कोई रथी है, महारथी है, पैदल सैनिक है, तो उन सबको इतनी सुंदर व्यवस्था से अलग अलग व्यूहों में, गरुड़ों में, गरुड़ व्यूह इत्यादि में ये इनको व्यवस्थित करते थे कि लाखों सैनिक भी, प्रत्येक व्यक्ति जानता था कि उसका क्या कर्तव्य है, है ना। कलयुग में तो ये हमारा दोष है कि हम बहुत अधिक संख्या में न भी हो तब भी हमें पता नहीं रहता है कि हमारा कर्तव्य क्या है, मूल कर्तव्य क्या है, हमें क्या करना चाहिए। और पहले हम जानते हैं महाभारत के युद्ध में ही करोड़ों करोड़ों सैनिक मारे गए हैं। तो वो करोड़ों सैनिकों की कैसे व्यवस्था होती थी, कैसे वो रहते थे, कैसे उनके मल मूत्र का विसर्जन होता था, कैसे उनके लिए भोजन की व्यवस्था होती थी। This is all very nice and very high managemental science. तो ये विज्ञान है कि पहले के लोग कैसे रहते थे, ये हमें समझना चाहिए। हाँ, कहते हैं दुर्योधन को पूर्ण विश्वास था कि कुरुओं की विजय भीष्म देव की उपस्थिति पर निर्भर है। वो जानता है कि Bhishma Pitamah जब तक रहेंगे तब तक तो हम हार नहीं सकेंगे, तब तक तो हम जीतेंगे जीतेंगे, कि भीष्म देव जैसा अद्भुत पराक्रमी योद्धा नहीं था कोई भी। कहते हैं उस युद्ध में भीष्म देव तथा द्रोणाचार्य के पूर्ण सहयोग की आशा थी, क्योंकि वो अच्छी तरह जानता था कि इन दोनों ने उस समय एक शब्द भी नहीं कहा था जब अर्जुन की पत्नी द्रौपदी को असहाय अवस्था में भरी सभा में नग्न किया जा रहा था और जब उसने उनसे न्याय की भीख मांगी थी। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि ये कुरु राजसभा, जिसको कुंती महारानी अपने भागवतम के प्रार्थनाओं में कहती है असत सभा, असत सभायाम, ये अच्छी सभा नहीं थी ये कृष्ण। भगवान कृष्ण की जब प्रार्थनाएं करती हैं वो युद्ध के बाद, जब कृष्ण हस्तिनापुर छोड़ के द्वारिका में जाना चाहते हैं, अपनी नगरी में वापस जाना चाहते हैं, तो भगवान रथ पे बैठे हैं, तैयार है बिल्कुल जाने के लिए, और कुंती महारानी बड़ी सुंदर प्रार्थनाएं अपने हृदय के उद्गार उनके समक्ष प्रकट करती है, भगवान कृष्ण के प्रति अपना प्रेम भाव व्यक्त करती है। तो कहते हैं, हे कृष्ण, आप ही थे उस असत सभा में मेरी पुत्र वधू द्रौपदी की लाज बचाने वाले। वो असत सभा है, अच्छी सभा नहीं है। अच्छी सभा क्यों नहीं है? क्योंकि अच्छे सज्जन लोग नहीं बैठे वहां, ऐसे लोग बैठे हैं, यहाँ तक कि Bhishma Pitamah द्रोणाचार्य जैसे बड़े बड़े हमारे वरिष्ठ जन भी वहां बैठे हैं, वृद्ध जन गुरुजन भी वहां बैठे हैं। लेकिन हुआ क्या, देखिए, मेरी पुत्र वधू वो अपने न्याय के खातिर, अपनी लाज के खातिर, अपने स्त्रियोचित सम्मान के कारण जो है उनसे भीख मांग रही है, उसको नग्न करने का प्रयास किया जा रहा है, उसके पति उसकी रक्षा नहीं कर सकते, वो बेचारे जो हैं सारे के सारे दास हो चुके हैं, वो दुर्योधन की आज्ञा के बाहर नहीं जा सकते। उन पांचों को तो बिठा दिया था उसने नीचे, और सारे उनके वस्त्र आभूषण बहुमूल्य रत्न इत्यादि जो भी है, मुकुट इत्यादि सब कुछ उतार दिया था। तो वो तो चाहकर भी अपने पत्नी की रक्षा नहीं कर सकते, दास हो गए, दास यानी स्लेव। लेकिन इनको चाहिए था ये जो गुरुजन हैं हमारे, भीष्म हैं, द्रोण हैं, इतने बड़े बड़े, विदुर जी ने तो ठीक है, विदुर जी ने तो विरोध किया, लेकिन दुर्योधन के आगे किसी की नहीं चली, चलनी तो Bhishma Pitamah और द्रोणाचार्य की भी नहीं थी। लेकिन दुख की बात यह है कि उन्होंने कुछ बोला नहीं। हालांकि द्रौपदी उनसे भी न्याय की भीख मांगने गई, उनको भी उसने निवेदन किया कि आप हमारे गुरुजन हैं, लेकिन वो उनकी, उसकी रक्षा में कुछ नहीं कर पाए, है ना। वो वो बंधे हुए थे दुर्योधन के आज्ञा से, तब नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी उनको करना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने अपना कर्तव्य नहीं किया, इसलिए वो दंड के पात्र हैं, इसलिए जो है वो अधर्म के साथ हैं। अब अधर्म के साथ जो भी होगा, चाहे जितना बड़ा आदमी क्यों ना हो, उसको दंड तो मिलना ही है। तो इसे कहते हैं तो दुर्योधन को ये पता है, इन दोनों लोगों ने उसको खतरा था कि जब द्रौपदी को मैं नग्न करने का प्रयास करूँगा तो ये लोग विरोध करेंगे, लेकिन उन्होंने विरोध नहीं किया तो उसको विश्वास हो गया कि अब ये मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे, चाहे मैं जो मर्जी करूँ, सही या गलत, इन लोगों को मेरा साथ देना ही पड़ेगा। तो कह रहे हैं तो ये जानते हुए भी कि इन दोनों सेनापतियों के मन में हालाँकि पांडवों के लिए स्नेह है, लेकिन क्योंकि ये मेरे पक्ष में हैं, ये अपने कर्तव्य के पक्के लोग हैं, ये दुर्योधन को आशा थी कि ये स्नेह को उसी तरह त्याग देंगे जैसा उन्होंने द्यूत क्रीड़ा के अवसर पर किया था। तो जैसे द्यूत क्रीड़ा के अवसर पर उन्होंने अपना स्नेह त्याग दिया था और दुर्योधन की तरफ हो, हो गए थे पूरी तरह से, तो वैसा ही दुर्योधन सोच रहा है कि अब महाभारत में भी ये मेरे पक्ष में है, शत्रु पक्ष का ये संहार करेंगे और दोनों ही बड़े वीर हैं, अतएव ये दोनों ही मुझे विजय, विजय श्री की प्राप्ति करवाएँगे। आगे श्लोक संख्या बारह। तस्य संजयन् हर्षं कुरु वृद्ध पितामह। सिंहनाद विनिदुच्चै शंख शंख दद्मो प्रतापवान। तो Bhishma Pitamah के विषय में जब ये कहा जा रहा है तो Bhishma Pitamah थोड़ी दूरी पे खड़े हैं। दुर्योधन जो है वो अपने आचार्य द्रोणाचार्य के पास ये सब कुछ कह रहा है, तो Bhishma Pitamah बड़े बुद्धिमान हैं, वो तुरंत ही दुर्योधन का मंतव्य समझ गए। दुर्योधन के, दुर्योधन का पोता है, उसकी मनोवृत्ति को अच्छी तरह से जानते हैं, तो समझ गए कि ये द्रोणाचार्य के साथ क्या बातचीत चली होगी इसकी और मेरे बारे में क्या कह रहा होगा। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, तब कुरुवंश के वयोवृद्ध परम प्रतापी एवं वृद्ध पितामह ने सिंह गर्जना की सी ध्वनि करने वाले अपने शंख को उच्च स्वर में बजाया। सिंहनादम विनिध्य उच्चई, विनिध्य का अर्थ होता है गरज के, उच्च यानी जोर से सिंहनाद की भांति गर्जना करते हुए उन्होंने इसको बजाया, है ना, दधमऊ यानी बजाया। और उससे क्या हुआ, उससे जो है संजयन हर्षम, उससे हर्ष बढ़ गया दुर्योधन का, उससे उसकी जो प्रसन्नता है, जिसके मन में बड़ा विश्वास था अपनी सेना के प्रति कि हमारी सेना निस्संदेह विजयी होगी, कौरवों की सेना जीतेगी, पांडवों की सेना हारेगी, तो इससे उसका हर्ष जो है और हृदय में जो है वो बढ़ गया। कुरुवंश के वयोवृद्ध पितामह अपने पौत्र दुर्योधन का मनोभाव जान गए, वो समझ गए कि क्या बातचीत हो रही है, और उसके प्रति अपनी स्वाभाविक दयावश उन्होंने उसे प्रसन्न करने के लिए अत्यंत उच्च स्वर में अपना शंख बजाया, जो सिंह के समान उनकी स्थिति के अनुसार था।
तो उन्हें दुर्योधन को हर्ष देना चाहा और इसलिए उन्होंने शंख बजाया। दुर्योधन बड़ा हर्ष, हर्षित हुआ। अप्रत्यक्ष रूप से शंख के द्वारा प्रतीकात्मक ढंग से उन्होंने अपने हताश पौत्र दुर्योधन को बता दिया कि उन्हें युद्ध में विजय की आशा नहीं है, लेकिन उल्टा है। दुर्योधन तो बड़ा हर्षित हुआ, लेकिन Bhishma Pitamah के शंख बजाने का मतलब है कि हे दुर्योधन, तू अब कब नहीं, कभी नहीं जीतेगा। तो धर्म की तरफ है, भगवान कृष्ण के विरुद्ध है, तुझे विजय श्री की प्राप्ति नहीं हो सकती है, क्योंकि दूसरे पक्ष में साक्षात श्री कृष्ण है भगवान। फिर भी युद्ध का मार्गदर्शन करना उनका कर्तव्य है और इस संबंध में वो कोई कसर नहीं रखेंगे। फिर भी वो कह रहे हैं ठीक है, मैं भगवान के विरोध में हूँ, मैं भगवान के विरोध में हूँ, मैं अधर्म के पक्ष में हूँ, हमारी हार होगी मुझे पता है, अधर्मियों की सदैव हार होती है, लेकिन ये बात पक्की है कि जो मेरा कर्तव्य है उसको पी-, उसको पूरा करने में मैं हटूँगा नहीं, है ना। ये, ये सोचकर कि पांडवों की वि-, विजय तो होनी होनी है, उनकी तरफ कृष्ण है, तो हमें फिर लड़के क्या फ़ायदा, फिर अच्छा है कि अपनी जान बचा लो, क्यों ऐसा युद्ध करना। नहीं, ऐसे नहीं होते थे पिछले ज़माने के जो लोग थे, बड़े चरित्रवान होते थे, तो अपने कर्तव्य पथ से कभी पीछे नहीं हटते थे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि, अ, Bhishma Pitamah वे जानते हैं कि उनकी हार होनी निश्चित है, कृष्ण है दूसरे पक्ष में, लेकिन फिर भी जो उनका कर्तव्य है उसको पूरा करने में वो कभी भी पीछे हटने वाले नहीं है। तो उन्होंने शंख बजाया। उनके शंख बजाते ही क्या हुआ, सारे के सारे कौरव जो सेना है, सेनापति हैं, उन्होंने भी अपने अपने वाद्य यंत्र, शंख, ढोल, तुरही, नगाड़े वगैरह उन्हें बजाना शुरू कर दिया। तो का अर्थ ये जो है कि ये सभी जो सैनिक है ये अपने इस तरह के इनको, अ, अ, जो ये वाद्य यंत्र है उनको लेके युद्ध भूमि में जाते थे, ऐसे खाली हाथ नहीं जाते थे, इनको लेके जाते थे। तो कहते हैं ततः शंखा च भैर्य च पणव आनकः गोमुखः सहसा एव अभिहंत सह शुब्दः तुमुलः अभवत्। तो Bhishma, Bhishma Pitamah ने जैसे शंख बजाया, तत्पश्चात शंख, नगाड़े, विगुल, तुरही तथा सींग सहसा एक साथ बज उठे। तो कौरव पक्ष के जो योद्धा हैं वो सब बड़े हर्षित हुए और Bhishma Pitamah के शंख बजाते ही उन्होंने भी अपने अपने वाद्य यंत्र जैसे तुरही, बिगुल इत्यादि जो यहाँ लिखे हैं वो उन्होंने उठाए और वे सब भी एक साथ बजाने लग गए। इससे क्या हुआ, जब वो एक साथ सब के सब जो है इतना वाद्य यंत्र को जब बजाने लगे, ढोल पीटने लगे, तो वहाँ क्या हो गया, वहाँ तुमुलः अभवत, शब्द तुमुलः अभवत, वहाँ का शब्द जो है वो बड़ा भयंकर हो गया।
बड़े ज़ोर की वहाँ से आवाज़ आने लगी, है ना। जो आसपास वाले जो रहे होंगे कुरुक्षेत्र के आसपास वाले, उन्होंने देखा होगा कि वो ये तो पृथ्वी डोलने के समान इतना बड़ा जो है वो शंखनाद, इतना बड़ा कोलाहल हो रहा है। तो ये बेसिकली क्योंकि बहुत बड़ा युद्ध लड़ने जा रहे हैं, बहुत उच्च स्तर का युद्ध जो है ये होने जा रहा है, इसलिए इसमें परिस्थितियाँ पहले बड़ी जो है बड़ी बड़ी जटिल परिस्थितियाँ इसमें है। तो ठीक है जी, यहाँ तक हम करते हैं। आगे अब भगवान कृष्ण और अर्जुन का वर्णन आएगा श्लोक संख्या चौदह से, और फिर पांडव पक्ष के योद्धा जो है वो अपना शंख और बाकी वाद्य यंत्र को बजाएँगे। बहुत बहुत धन्यवाद जी, हरे कृष्णा जी।